तो अब चेले को नहीं गुरु को मिलेगी नौकरी। बिल्कुल सही देखा आपने यहाँ पे। और दोस्तों ये बता दें कि एक नई Notification जारी की गई है और ये Sports Authority of India की तरफ से जारी की गई है। यहाँ पे रिक्रूटमेंट है Coach की और Assistant Coach की। तो जो भी छात्र इसके लिए एलिजिबल है वीडियो को अंत तक देखिएगा, क्योंकि एज क्राइटेरिया यहाँ पर 45 साल का रखा गया है और दोस्तों जो Assistant Coach के लिए आवेदन करेंगे छात्र उनको 40 साल का। तो ये दोनों का ही एज क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया है। और हाँ, जो भी छात्र यहाँ पे, अ, डिप्लोमा कर रखे हैं कोचिंग सेक्टर से या रेलिवेंट स्पोर्ट्स क्वालिफिकेशन के लिए 5 साल का एक्सपीरियंस उनके पास, वो Coach के लिए अप्लाई करेंगे। और जो भी छात्र Assistant Coach के लिए अप्लाई करेंगे उनका भी डिप्लोमा होना चाहिए कोचिंग में। दोस्तों ध्यान रखेंगे with the relevant sports qualification, यानी कि स्पोर्ट्स क्वालिफिकेशन में आपका ये क्राइटेरिया होना चाहिए। तो कंप्लीट Notification आपको बताऊंगा। अब इस वीडियो को वही छात्र देखेंगे जो कि इसके लिए एलिजिबल है। चलिए दोस्तों लेकर चलते हैं इसके सीधे ऑफिशियल वेबसाइट पे। क्या Salary मिलेगी, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होगी और कौन-कौन से छात्र आवेदन करेंगे, यहाँ पे आवेदन करने का कब तक लास्ट डेट है, कब तक कितना फीस लग रहा है, ये सारा डिटेल आपको यहाँ से बताने जा रहे हैं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा दोस्तों। सबसे पहले तो आपको बता दें दोस्तों कि जो भी मेरे भाई बंधु चैनल पर नए हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा के, ताकि हर वीडियो का Notification आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से जा सके। अभी थोड़ी देर पहले एक और अपडेट दिया गया था यहाँ पे नए Notification का, NTPC National Thermal Power Corporation की तरफ से एक नया Notification जारी किया गया। टोटल 50 पदों के लिए vacancy है, जरूर देख लीजिएगा। जो भी छात्र एलिजिबल हैं आवेदन भी जरूर कर लीजिएगा अंतिम तिथि से पहले। तो दोस्तों अगर एक अपडेट और देना चाहेंगे, बिहार की तैयारी, बिहार की परीक्षा की तैयारी करने वाले उन सभी अभ्यर्थी जो कि एसआई या फायरमैन की तैयारी कर रहे हैं, उनके रिगार्डिंग हम अपने दूसरे चैनल वाईटी एजुकेशन के जरिए उनकी तैयारी करा रहे हैं। इनफैक्ट वहाँ पे वाईटी एजुकेशन का टेलीग्राम चैनल भी है, तो वहाँ पे आप ज्वाइन करें। उनका एप्लीकेशन है वो भी डाउनलोड कर लीजिएगा play store से जाके वाईटी एजुकेशन का, ठीक है, ध्यान रखिएगा दोस्तों, वाईटी एजुकेशन का टेलीग्राम और एप्लीकेशन डाउनलोड करके वहाँ ज्वाइन कर लीजिएगा। वहाँ पे आपको क्लासेस दी जा रही हैं, कुछ पेड क्लासेस हैं, वहाँ पे भी आप अटेंड कर सकते हैं। खैर एनीवे हम लेकर चलते हैं आपको इसके Notification पे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे Sports Authority of India की तरफ से जो vacancy निकाली गई है असिस्टेंट के पोस्ट के लिए। जी हाँ दोस्तों, Assistant Coach के पोस्ट के लिए। तो वो छात्र के लिए क्या ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया चाहिए यहाँ पे और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स उनको चाहिए, ये सारे डिटेल आपको यहाँ से बताने जा रहे हैं। दोस्तों ये वो डिसिप्लिन है जिसमें कि आपकी डिप्लोमा होनी चाहिए, जैसे कि बहुत सारे छात्र यहाँ पे उनके लिए vacancy निकाली गई है। आर्की में 13 vacancy है, एथलेट्स ये 20 vacancy है, बॉक्सिंग के लिए 13 है, हॉकी के लिए 13 है, शूटिंग के लिए 3 है और वेट लिफ्टिंग के लिए 13 है, रेसलिंग के लिए यहाँ पे 13 है, साइकिलिंग के लिए 13 है और फेंसिंग के लिए 13 है, जूडो के लिए भी 13 है और रोइंग के लिए भी 13 है, स्विमिंग के लिए 7, टेबल टेनिस के लिए 7 और बास्केटबॉल के लिए 6 है और फुटबॉल के लिए 10 है। जिम्नास्टिक्स के लिए यहाँ पे 6 है, हैंडबॉल के लिए 3 है, कबड्डी खो खो के लिए 7 है, कराटे के लिए 4 है और कायाकिंग और कोनिंग के लिए 6 हैं, स्पीक दोस्तों टकराव के लिए यहाँ पे दोस्तों पाँच है और सॉफ्टबॉल के लिए एक पोस्ट है और दोस्तों टेकवोंडो के लिए यहाँ पे छः है और वॉलीबॉल के लिए छः है और वुंशु के लिए यहाँ पे छः है। तो टोटल मिला के 220 पदों की ये टोटल वैकेंसी है दोस्तों, जिसके लिए आप छात्र यहाँ पे आवेदन करेंगे जो भी कि गुरु बनना चाहते हैं, यानी कि कोच बनना चाहते हैं। ओके दोस्तों, नंबर ऑफ वैकेंसीज जो टेंटेटिव है, एक्चुअल नंबर ऑफ वैकेंसी अभी डिपेंड करता है कि वर्क लोड पे कितना वैकेंसी बढ़ाया जा सकता है, घटाया जा सकता है, इस पर डिपेंड करता है। लास्ट डेट एप्लीकेशन का है दोस्तों 20 मई, यानी कि 20 मई से पहले आपको फॉर्म भर लेना होगा। फॉर्म भरने का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दोस्तों मैंने आपको बता दिया है शुरू में ही कि डिप्लोमा मांगा गया है in the sector of coaching the form of S A I साउ यहाँ पे sports authority of India N S और एन आई एस की तरफ से आपने अगर अपना कोर्स कर रखा है कोचिंग का, then you can apply for the post. Coaching यानी कि कोच का, है ना। और ओलंपिक इंटरनेशनल अगर आप खेल चुके हैं then you can also apply for the post. जी हाँ दोस्तों, अगर आप द्रोणाचार्य अवार्डेड हैं then you can apply for the post. आपको यहाँ से नौकरी आसानी से मिल सकती है। जी हाँ दोस्तों, आपको प्रेफरेंस दिया जाएगा जो भी द्रोणाचार्य अवार्ड से सम्मानित हैं। दोस्तों यहाँ पे पे स्केल जो है ना इकतालीस हज़ार चार सौ बीस रुपये का है, यानी कि सैलरी आपकी इकतालीस हज़ार रुपये तक की होगी, ये ध्यान रखेंगे। चार साल का आपके पास दोस्तों टेन्योर होना चाहिए दोस्तों, extendable cycle of the four years के लिए, तो ये ध्यान रखेंगे। Maximum age of the last date of the submission of application is forty is the correct answer, यानी कि यहाँ पे चालीस साल का आज एज आपको मांगा गया है दोस्तों, ये ध्यान जरूर रखेंगे Assistant Coach के आवेदन के लिए। दोस्तों ग्रेड पे की बात कर ले यहाँ पे तो Assistant Coach के इकतालीस हज़ार चार सौ बीस का सैलरी स्केल होगा और यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं जो भी द्रोणाचार्य अवार्डेड हैं उनके लिए यहाँ पे एक्सपीरियंस भी मांगा गया है। चार साल का कोचिंग एक्सपीरियंस है आपके पास तो चार साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। दो साल का है, तीन साल का है, चार साल का है, वो सभी आवेदन कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि चार साल वाले ही सिर्फ आवेदन करेंगे, ठीक है, ये ध्यान रखेंगे। और दोस्तों सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है, तो थ्रू द इंटरव्यू, सीधा इंटरव्यू है आपका, ओरल टेस्ट होगा, डिसिप्लिन स्पीकिंग नॉलेज होना चाहिए, स्पेसिफिक नॉलेज होना चाहिए, मतलब किस डिसिप्लिन में आपको बैठ के आपका इंटरव्यू देना चाहिए, ये सारी आपको चीज़ें होंगी वहाँ पे। In case number of candidate are more than the five year five time of the vacancies, short listing of the candidate in the interview shall be carried out the basis approved the criteria. Hence the mere uh, fulfillment of the eligibility criteria does not the entail the candidate be to be called for interview. तो जो भी छात्र यहाँ पे फुलफिल करेंगे क्राइटेरिया को, उन्हीं को यहाँ पे सबसे पहले प्रेफरेंस दिया जाएगा और शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा उनका, ठीक है। और जिन छात्रों का मान लीजिए नहीं होता है और वो सारे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फुलफिल करते हैं तो वो घबराएंगे नहीं, यहाँ पे बोला गया है कि उनको भी कॉल बाद में भी किया जा सकता है नंबर ऑफ वैकेंसीज अगर बढ़ती है तो। तो लिस्ट ऑफ एलिजिबल कैंडिडेट जो है दोस्तों यहाँ पे इंटरव्यू के लिए सीधे जाएंगे और उनका शॉर्ट लिस्ट करने के बाद जाएंगे एक्चुअली वो, ठीक है। The candidate should note there the candidature, the stage will be the purely provisional subjected to the satisfying the prescribed eligibility एलिजिबिलिटी कंडीशन। तो यहाँ पे आप आवेदन कीजिएगा, जो भी छात्र इसके लिए आवेदन योग्य हैं। यहाँ पे दोस्तों फॉर्म कैसे भरना है, यहाँ पे आपको नौ नंबर पैरा मिला गया है और ये आपका ऑफिशियल वेबसाइट है जो कि मैं आपको दिखला दिया हूँ। यहाँ पे देख भी सकते हैं यहाँ पे इस ऑफिशियल वेबसाइट के लिए, और यहाँ से जो भी छात्र आवेदन करना चाहता है वो यहाँ पे जाके इसके लिए आवेदन ज़रूर करेगा। ठीक है, तो मैं अभी आपको यहाँ पे इसका ऑफिशियल वेबसाइट भी आपको दिखला देता हूँ, यहाँ से देख लीजिएगा। तो ये दोस्तों तीन पेज का टोटल Notification है। बीस मई से पहले आपको Assistant Coach के लिए आवेदन कर लेना है। ठीक है, कोई भी डाउट रहता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं इसके रिगार्डिंग। चलिए बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे कोच के लिए जो रिक्रूटमेंट मांगी गई है। तो कोच के लिए टोटल vacancy है दोस्तों सौ पदों की। यही सारे यहाँ पे रिक्रूटमेंट सेक्शन है, डिसिप्लिन है इनका। तो सौ पदों की ये टोटल vacancy है। नंबर ऑफ वैकेंसीज बढ़ाए और घटाए जा सकते हैं, ये ध्यान रखेंगे। लास्ट डेट इसका भी आवेदन करने का बीस मई है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। दोस्तों यहाँ पे डिप्लोमा मांगा गया है in the coaching of south sorry sports authority of India N S या एन आई एस के जरिए, या अगर आपके पास मेडल विनर हैं आप ओलंपिक में या वर्ल्ड चैंपियन हैं, then you can apply for the post. ठीक है, यहाँ पे कोई एक्सपीरियंस नहीं भी होगा तो then you can apply. ठीक है दोस्तों, यहाँ पे ओलंपिक और देखिए यहाँ पे स्टार मार्क लगाया गया है एक्सपीरियंस के साथ साथ, अगर जिसके पास है उसको प्रेफरेंस दिया जाएगा। और जो भी छात्र यहाँ पे देखिए द्रोणाचार्य अवार्डेड हैं उनको यहाँ पे कोई एक्सपीरियंस की ज़रूरत है नहीं, उनको प्रेफरेंस पहले मिल जाएगा, ये ध्यान रखेंगे। दोस्तों यहाँ पे सैलरी स्केल बहुत अच्छा है, एक लाख पाँच हज़ार की सैलरी स्केल है, यानी कि बम्पर vacancy है दोस्तों। चार साल का आपके पास अगर एक्सटेंडेड साइकिल एक्सपीरियंस है then you can apply. दोस्तों यहाँ पे एज क्राइटेरिया पैंतालीस साल का है, आप देखिए यहाँ पे आवेदन ज़रूर करेंगे इसके रिगार्डिंग। तो सिलेक्शन प्रोसीजर बिल्कुल सेम है, यहाँ पे आपका कोई रिटन एग्जाम नहीं, सीधे इंटरव्यू है और सीधी भर्ती है दोस्तों। अप्लाई करने का यहाँ भी प्रोसेस आपको दिया गया है पैरा नंबर नाइन में, तो यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। ओके, तो ये सारी डिटेल है यहाँ पे दोस्तों मेंशन की गई, जो कि मैंने आप तक यहाँ पहुँचाई है। इसके बारे में जो भी डिटेल आप तक पहुँचाया जा रहा है वो आप तक पहुँचाएंगे दोस्तों इसी वीडियो के, इसी चैनल के माध्यम से। कोई भी डेटा है आपका तो आप ज़रूर बताएं हमें इसके रिगार्डिंग, और हम आप तक पहुंचाएंगे इसके सारे अपडेट। धन्यवाद दोस्तों। अगर आपके कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं दोस्तों। यहाँ पे सारी डिटेल आपको मेंशन की गई है। ठीक है, तो आशा करते हैं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, और सैलरी भी मैंने बता दी है, तो जल्दी से अप्लाई करने का प्रयास करेंगे। बीस अप्रैल से इसका लिंक एक्टिव हो जाएगा दोस्तों आवेदन करने का। धन्यवाद। सारी डिटेल मैंने दे रखी है Notification के डिस्क्रिप्शन में, और Notification का पीडीएफ भी आपको दे रखा है टेलीग्राम पे, तो वहाँ से जाके डाउनलोड भी कर लीजिएगा। धन्यवाद।